नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने @currentheaven के यूट्यूब चैनल पर। आपके जितने भी डाउट है प्रशिक्षु, उसको एकमात्र इस वीडियो में ले लिया जाता है। जितने भी दिन भर के कमेंट होते हैं, थोड़ा सा कुछ प्रॉब्लम है कि आपके कमेंट में रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ कि जिन बच्चों का कमेंट है मैं उस डायरेक्टली उस चीज़ को भी ले पाऊँ, तो कल या परसों से मैं उस चीज़ को भी करने लग जाऊँगा। आपके कमेंट जितने भी बच्चों का होगा उनका नाम लेके मैं उनका रिप्लाई दिया करूँगा, तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर कमेंट किया करें और वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर किया करें और इस वीडियो को ज़रूर आप रात में ज्वाइन कर लिया करें, जिससे आपके दिन भर के जितने डाउट हों वो क्लियर हो जाए। चलिए देख लेते हैं। सबसे बड़ी चीज़ यह हुआ प्रशिक्षुओं, आपकी खुशखबरी है अब कि ctet का जो रिस्पॉन्स की है वो आज आ चुका है। मैक्सिमम बच्चे उसको डाउनलोड भी किए होंगे, उनको बहुत सारी प्रॉब्लम भी आ रही होंगी, फेस करने पड़ रहे होंगे। तो वह चीज़ें आप आपके लिए अभी एक कुछ देर पह, कुछ देर पहले ही लगभग छः या सात बजने के करीब एक वीडियो आया हुआ था, तो उसको आप ज़रूर ले लीजिएगा, है ना, तो जिससे कि आपके सारे डाउट, यानी किस प्रकार से हमें रिस्पॉन्स की को अपने जो एक तरह से आंसर किया आया हुआ उससे कैसे, मतलब कि जो आपका जो आपने अटैम्प्ट किया हुआ था उसको और रिस्पॉन्स की को कैसे हम लोग मैच करें, अटैम्प्ट किया हुआ हमारा और प्लस रिस्पॉन्स की को किस प्रकार से मैच किया जाए, किस प्रकार से मिलाया जाए, आखिर जो भी प्रॉब्लम आ रहे हैं वो सब सॉर्ट आउट हो जाएगा। तो इसको यहाँ पे हम नहीं बताएंगे, आप लोग पिछले वीडियो में देख सकते हैं, इसके जस्ट पहले ही आया था, मात्र छः से पाँच मिनट का है, देख लीजिए। और ctet जुलाई में होगा कि नहीं होगा प्रशिक्षु, इस पर बात करने वाले हैं। प्रत्यावेदन प्रशिक्षु जो परेशान है हमारे भाई बहन, क्या उनका एग्जाम होगा? क्या अनुभा मिश्र, अनुभा, अनुभा जी द्वारा जो कि चीज़ें एक तरह से आपका जो केस किया गया था, कोर्ट केस किया गया था, उसका क्या एक तरह से कोर्ट फाइल, केस फाइल किया गया था, उसका क्या निर्णय है और किस प्रकार से वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, उसके लिए हमारे जो प्रशिक्षु हैं, जो एक तरह से फाइनल कह लीजिए काउंटर फाइल के लिए जो प्रशिक्षु जा रहे हैं, जो मेरे भाई जा रहे हैं, हमारे भाई बहन, तो उसके लिए आपको किस प्रकार से सहयोग करना है, आपको अपने लिए खुद लड़ना है, खुद वकील बनाने हैं, इन सब मुद्दों पे हम बात करेंगे अभी। UPTET क्लास के लिए नोटिफिकेशन की मैं बात कर लूँगा और प्लस क्लास, मतलब क्लास और नोटिफिकेशन दोनों के विषय में हम यहाँ पे बात करेंगे। देखिए, नोटिफिकेशन का भरोसा तो निश्चित आप करना इस बात की पूरी गारंटी देते हैं, क्योंकि इस बार बहुत मैक्सिमम बच्चे इसमें भारी भारी संख्या में भाग लेने वाले हैं, क्योंकि आपको पता है कि 2024 का लोकसभा का चुनाव आपको पता है कि वह सामने है, और इस वजह से इस चीज़ को देखते हुए जो निर्णय है, जो एक तरह से चीज़ें जब पलटेंगी ना तो आपको पता भी नहीं चलेगा। तो मैं इसी, इसी वजह से हम कहते हैं बार-बार कि आप लोग तैयारी में जुटे रहें। जो लोग आपको कहते हैं, जो लोग यह कहते हैं कि नहीं आएगी, दो साल बाद आएगी, जैसे आज भी, आज भी किसी भाई ने कमेंट किया हुआ था कि सर आप ऐसा मतलब बच्चों को दिलासा दिला देते हैं कि पढ़ना पड़ेगा। भाई पढ़ना तो पड़ेगा भी किसी भी सूरत में, आज जॉब नहीं लोगे तो कल लोगे, परसों लोगे, परसों भी नहीं लोगे, तो आने वाली जो आपका भविष्य होगा ना वो अंधेरे में होगा। भाई इतने दिन मेहनत अगर आपने चार साल किया है, तीन साल किया है, तो सिलेक्शन बहुत दूर नहीं है। थोड़ा सा उसमें आप अपना जो धार है ना उसको बनाकर रखें, बस जैसे ही भर्ती आएगी एक सीट हमारा है, इस बात को हमें सोच के रखना होगा, ठीक है ना। तो UPTET के लिए आप लोग तैयार रहें। अभी मैं इस पर जिक्र करता हूँ थोड़ा सा deled रिजल्ट के विषय में अभी चर्चा करता हूँ बच्चों आपका, क्योंकि कल फाइनल आपको पता है कि deled के लिए जो कापियाँ हैं कल कंप्लीट हो जाएंगी, copy चेकिंग कल कंप्लीट होने वाला है, है ना। तो इसके विषय पर भी चर्चा करते हैं। deled फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर के एग्जाम और क्लासेस कब से होंगे? भाई क्लासेस के लिए तो पूछो मत, क्लासेस इतने बेहतरीन तरीके से हमने करा के रखे हैं, लेकिन आप में से कोई प्रशिक्षु उसको एक तरह से देखता नहीं है। क्यों नहीं देखता है, क्या कारण है, जब पढ़ाऊंगा तभी देखोगे भाई। इस वजह से मैंने आज भी क्लास एक आ, मतलब कि बनाया हुआ था, लेकिन अभी उसको डाला नहीं हूँ, लैपटॉप में इसी तरह पड़ा हुआ है, तो उसको अभी एडिटिंग वगैरह करके मैं लगाऊंगा कल जब भी समय मिल जाएगा। आपको इसमें समझ जाना है, अगर आप लोग आगे व्यूज़ लाते हैं बच्चों तो जाकर आगे मैं क्लासेस नए रूप में मैराथन लेना शुरू करूंगा, नहीं तो अन्यथा की कंडीशन में जो पिछला मैंने क्लास लिया है भरपूर तरीके से उसी को आपको देखना पड़ेगा। तो इसको अभी मैं चर्चा करता हूँ। और सुपर टेट की स्थिति भैया बिल्कुल भी जायज़ है जो आप सोच रहे हो। चलिए हम आ जाते हैं, सारे मुद्दों पे बात करते हैं एक एक करके। सबसे बड़ा मुद्दा जो है भाई, पहले प्रत्यावेदन के ऊपर हम बात कर लेते हैं, है ना। देखिए जो प्रशिक्षु यह हमारे हैं काफ़ी दिनों से परेशान हैं और थोड़े सिस्टम ख़राब था, सेहत भी थोड़ी सी वीक हो गई थी, तो इस वजह से मैं नहीं आ पा रहा था आपके सामने। लेकिन अब कंटिन्यूटी बना के रखेंगे, खुदा अगर मेरे प्रभु शिव जी चाहे तो साथ में रहेंगे और मरते मतलब कि जब तक ज़िंदगी रहेगी तब तक यह प्लेटफॉर्म तो रहना ही रहना है, ठीक है ना। अन्यथा प्लेटफॉर्म तो रहेगा ही और हम निकल पड़ेंगे, फिर आप लोग ढूंढते रहिएगा। लेकिन खैर कोई बात नहीं, प्रत्यावेदन वाले प्रशिक्षु ध्यान देंगे इस बात को। देखिए आपके लिए कोई और नहीं आने वाला है मेरे भाई, आप अपने लिए खुद खड़े होंगे। यह बात हम क्यों कह रहे हैं, आपको यह पूरी बात सुनकर हमारी पता चल जाएगी। पता है कल या परसों किसी एक प्रशिक्षु ने कमेंट किया, मतलब एक तरह से मुझे मैसेज किया हुआ था कि सर हम लोग एक तरह से वकील से बातचीत किए, हमारे पूरे टीम गई थी, करीब मैक्सिमम बच्चे थे, और उसमें <coughs> ग्रुप भी है हमारे पास। उस ग्रुप में दो तीन ग्रुप ऐसे चलते हैं जो कि प्रत्यावेदन के लिए ही विशेषता बनाया गया है, विशेष रूप से वो ग्रुप, जिसमें कि मेरे मेरे भाई ऐसे भी भाई हैं जिनका प्रत्यावेदन मतलब तीन बार बैक है, केवल तीन बार बैक है किसी सब्जेक्ट में। ऐस इस इस तरह प्रशिक्षुओं का एक ग्रुप है और इस तरह के प्रशिक्षु भी उसमें शामिल हैं जिसमें कि तीन बार बैक वाले भी हैं और प्लस एक एक्स्ट्रा बैक है किसी का जिसमें उनका चांस बचा हुआ है। तो इस तरह के ग्रुप भी हैं हमारे पास। तो जो अनुभा जी द्वारा जो एक तरह से यह केस फाइल किया गया था, यह यही मुद्दा था कि उनका एक तरह से एक्स्ट्रा बैक भी था किसी अदर सेमेस्टर में, जिसमें उनको चांस मिलना मतलब चांस बचा हुआ था। तो इस बात से वह एक तरह से एक तरह से चिड़चिड़ापन हो जाता है अंदर ना कि भाई हाँ इरिटेट हो गए वह दो तीन बार उनका एग्जाम, मतलब एक बार पूरा का पूरा जो प्रत्यावेदन वाले मेरे भाई बहन थे उनका एग्जाम करा लिया गया, लेकिन इनका एग्जाम नहीं कराया गया। तो बहुत सारे प्रशिक्षु ऐसे थे लेकिन उनकी हिम्मत नहीं हुई और इनके घर वाले भी थोड़े से वकील किस्म के हैं, वकील पूरा का पूरा एक तरह से उनका खानदानी है तो इलाका, तो इसके बाद उन्होंने कोर्ट फाइल मतलब फाइल केस फाइल करा दिया। अब यहाँ पर क्या हुआ, नज़ारा यह हुआ मेरे भाई कि यह जो अनुभा जी थी ना, कभी गई नहीं कोर्ट, कभी भी यह कोर्ट नहीं गई।
ना ही फाइल दर्ज कराने गई। इनके पति महोदय जी द्वारा जो उनके संपर्क में एक वकील थे उनके द्वारा सारी चीज़ें दिया गया, उनको सौंपा गया और यह चीज़ें बताई गई उनको। कार्रवाई एक बार हुआ लेकिन फीस भी पूरा नहीं दिया गया, जिसकी वजह से यह नहीं गई और फीस भी पूरा नहीं दिया गया। यह कार्रवाई अपने टाइम पर तो होता है लेकिन फिर से टल जाता है। यह क्रिया कई बार हुआ जैसा कि आपने देखा भी। अब हमें क्या करना है, आपको पता है पीएनपी और एससीईआरटी ने इनको समय भी दिया हुआ था, 28 दिन का मोहलत दिया गया था समय। 5 दिसंबर को यह इनका अट्ठाईस मतलब 28 दिन कंप्लीट हो गया था, समझ रहे हैं ना। इसके बाद आज देख लो कौन से फरवरी का महीना, फरवरी का कौन सा डेट है भाई, 13 फरवरी को यह मैसेज मेरे पास आया था, मैं आपको बता देता हूँ। आज चौदह, चौदह फरवरी है ना, आज 14 फरवरी है भाई। तो 14 फरवरी के दिन मैं आपके सामने ये चीज़ें बता रहा हूँ बच्चों कि आप देख लो 14 फरवरी आज है और अभी तक इसका डेट पे डेट, डेट पे डेट ये मिलता चला जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो मेरा कहना यही है कि आप लोग अपने में एक मतलब कि एकता बनाएं और उसमें एक वकील को आप लोग खुद अपने से ही इसमें फाइल के लिए मतलब एक काउंटर फाइल के लिए चूज करें, उनसे बोलें, अपनी सारी समस्याएं बताएं उनको, तो जाके इसमें कुछ चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। देखिए प्रशिक्षु, अगर जब तक आप लोग काउंटर फाइल इसको करते रहेंगे और अगर काउंटर फाइल करते रहें, भविष्य में निश्चित है कि जीत आप ही की होगी। यह रणनीति आपको बनानी है किस प्रकार से हमें आगे बढ़ना है, ठीक है ना। अन्यथा कंडीशन में यह केस क्लोज हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा आपको, समझ रहे हैं। यह राम जन्मभूमि का मुद्दा नहीं है कि पूरे देश इस पे लड़ेंगे, है ना, मेजोरिटी है, नहीं भाई, इस पे माइनॉरिटी है। इतना ध्यान रखना कि डीएलएड के सभी ऐसे प्रशिक्षु इसमें शामिल हैं जो माइनर के कंडीशन में है, जो जिनकी संख्या बहुत कम है, संख्या कम है लेकिन हिम्मत नहीं कम है, इतना ध्यान में रखना है बच्चों। हिम्मत आपको जुटाकर इसके लिए लड़ना है, कोर्ट में जाने हैं, कई बार वहाँ पे एक तरह से काउंटर फाइल करने हैं, अपनी संख्या बढ़ाकर वहाँ पे ले जानी है और तब जाके इसमें कुछ राहत हमको देखने को मिल सकता है। यही चीज़ें थी। अगर कुछ हमसे सहयोग चाहिए तो नीचे आप कमेंट जरूर करिएगा, हम पूरा भरपूर रूप से आपके सहयोग करेंगे, ठीक है। जितना हमसे बन सकेगा, चलना होगा तो भी चलेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। और किसी पे भरोसा नहीं करना है, ये बात भी ध्यान रखना है कि मेरे भाई जा रहे हैं, मेरी दीदी जी जा रही है, मेरे सहयोगी जा रहे हैं, नहीं, आप खुद जाओगे। दूसरी तरफ मैं बात करूँ ctet जुलाई में होगा कि नहीं होगा, जिनका डर है कि सर मेरा कम नंबर आया हुआ है, अभी कम नंबर आएगा सर, तो मेरा ctet में क्या होगा सर, मुझे खुद ctet का दोबारा एग्जाम होगा कब होगा, इसके विषय में बता दीजिए। अभी जो प्रशिक्षु नहीं दिए हैं 2021 बैच के किसी एग्जाम की वजह से, तो उनका नहीं भी अच्छा हुआ है, वो पहले से जान रहे थे, तो उनको भी यह थोड़ा सा डर है कि सर एक बार हो जाता भर्ती के पहले। तो मैं आपको बता देता हूँ प्रशिक्षु, पहले जो है आपका ctet होता था साल में दो बार होता था, लेकिन जब से कोरोना लगा इसकी आदत बिगड़ गई, इस पूरी संस्थान क्या पूरे शिक्षा जगत की आदत बिगड़ गई, सब चीज़ें अपने टाइम से मुकर गई हैं, मुकर गई हैं। और कह लीजिए कि यह मनमानी है सरकार की, या फिर बढ़ावा दिया गया है सरकार की तरफ से। जो भी चीज़ें आप मानना चाहें तो मान सकते हैं इस पर, लेकिन मैं तो यही कहूँगा ये मनमानी ही है इन लोग की, क्योंकि इनके हाथ में सत्ता है, इनके हाथ में पावर है, और सरकार के कुछ चुनिंदा जो कर्मचारी हैं वो भी अपने आप को बहुत ऊपर समझने, समझ, समझ बैठते हैं। सही से बात नहीं करना, सही से आ, मतलब कि चीज़ें बताना नहीं कि, क्योंकि भाई हमारे लिए जनता के लिए बैठे हो आप, हमारे लिए नहीं सही बताओगे बच्चों। अगर एक दिन किसी अच्छे के हाथ में ये लोग लग जाएंगे ना, इनकी पूरी की पूरी ऊपर से नीचे बत्ती जो नीली जला जला के रखते हैं ना, पूरी की पूरी हम लाल हो जाएगा वहाँ पर, समझ रहे हैं ना। तो बस किसी से डरना नहीं है, किसी भी कर्मचारी से नहीं डरना है आप सभी को, आप सभी के लिए ही सभी लोग बने हैं, इतना ध्यान रखना है। इस पूरे भारत की जनता के लिए जितने भी कर्मचारी हैं, जितनी भी सरकार है, हमारे लिए ही बनी है। लेकिन सरकार तक हम नहीं जाएंगे, हम केवल कर्मचारियों तक रहते हैं, क्योंकि इनसे ही पाला हमारा पड़ता रहता है हमेशा, ठीक है ना। तो चीज़ें अगर आप देखें तो जो आपका दिल्ली दिल्ली हेडक्वार्टर है भाई, वहाँ के द्वारा सीबीएसई मतलब कि इसको कंडक्ट कराती है ctet को। तो उसके द्वारा साफ साफ ये कहा गया, पिछली बार ही कहा गया था जब बात चला था कि जुलाई में क्यों नहीं होगा, तो उनका कहना था कि यह कि जो हमारा ये ctet का एग्जाम है ना, यह जो है कि ऑनलाइन प्रोसेस हो चुका है। ऑनलाइन हो गया तो आपको समझ जाना चाहिए कागज़ पत्तर का काम खत्म, मतलब काम थोड़ा सा कम हो जाता है। लेकिन इनके द्वारा कहा गया हमारे डिपार्टमेंट में काम बढ़ गया, डिपार्टमेंट में काम बढ़ गया है, इस वजह से हम जो है इसको एक बार ही कंडक्ट करा पाएंगे। भाई कैसे पता कि हमें डिपार्टमेंट में काम बढ़ गया? अगर डिपार्टमेंट में काम बढ़ गया है तो आपको तो ये सोचना चाहिए ना कि मैं डिपार्टमेंट के मेंबर को बढ़ाऊँ, इस पर सरकार से बातचीत करूँ जो हेड होते हैं, लेकिन उनको क्या है, अगर वो बातचीत करते हैं तो उनका जो समझ रहे हैं समस्याएं, मतलब जो चीज़ें पैसा है, रकम पता ही है, सीधा कह लो ना, वो बट जाएगा। तो ये चीज़ें सामने निकल के आ जाती हैं कभी कभी। खैर वो बहुत ही घटिया किस्म की सोच होती है, लेकिन खैर बच्चों इनके द्वारा साफ साफ ये कहा गया कि आपके ctet के एग्जाम जुलाई में नहीं होंगे, है ना, जुलाई में नहीं कराए जा सकते, क्योंकि ऑनलाइन प्रोसेस यानी कि जो एक तरह से सिस्टम है पूरा वो बढ़ चुका है, काम बढ़ चुका है। तो आप इतना मान के चलें जुलाई में तो ना ही होगा आपका एग्जाम। या पिछली पिछला जो हुआ था पूरा का पूरा डाटा था वो भी बता रहा है बच्चों, और आने वाला समय बता रहा है। अगर जुलाई में होना होगा ना तो 15 मार्च तक, यानी कि कह लीजिए लास्ट मार्च तक, लास्ट यानी कि अंतिम मार्च तक बच्चों, आ, मतलब कि 28 फरवरी तो है 28 का, फिर इसके बाद मार्च समझ लीजिए, मार्च अंतिम मार्च तक बच्चों आपको एक तरह से यह देखने को मिल जाएगा हमको नोटिफिकेशन इसका। अन्यथा कंडीशन में आप सभी मेरे भाई आप लोग वेट करेंगे और यह नहीं कि तैयारी बंद करके रखेंगे, क्योंकि इस बार अच्छे अच्छों का है ना चीज़ें मतलब जो ठान के रखे थे कि ctet में बहुत अच्छा होगा, हमने पिछली बार दिया, इस बार बहुत मच के देंगे, तो उनको समझ में आ गया होगा पेपर किस प्रकार से आता है, है ना। तो आपको अभी से लगना होगा अगर अच्छे मार्क्स चाहते हो तो, क्योंकि भविष्य एक बटे चार का है, आपको ध्यान में रखना है। भाई यह हो गया, यह हो गया, यह हो गया, यह हो गया। इसके बाद हम आ जाते हैं UPTET की क्लास और प्लस नोटिफिकेशन। बच्चों देखिए मेरे भाई, बच्चों का मतलब मेरे भाई समझा करें आप सभी कि आपके जो नोटिफिकेशन है ना वह बहुत ही जल्द आपके सामने आएंगे। ऐसे बहुत सारे लोग कह रहे हैं, हम भी कह देते हैं क्योंकि हम भी उसी में से एक हैं, समझ लीजिए, ठीक है ना। क्योंकि भाई देखिए ना हमारे पास जानकारी इसकी ठोस होती है और ना हम सही बता सकते हैं इस बात की। जैसे आज एक प्रशि-, एक प्रशिक्षु ने कहा कि सबको पता था कि यह जो कल का ही ये नोटिस था कि CTET का आज यानी कि चौदह तारीख को एक तरह से आपका जो एक तरह से आंसर की है वो रिलीज होने वाली है, है ना, जो आपका रिस्पॉन्स की वो आने वाली है चौदह तारीख को। कल ही सबको पता था तेरह तारीख को। तो कल हमने वीडियो नहीं बनाया इस वजह से कि हमको लगा कि थोड़ा सा फेक है और <laughs> ये चीज़ें सामने आती हुई रहती हैं तो लगता है कि मत बताओ बच्चों को, नहीं तो बच्चे बुरा मान जाएंगे कि सर क्या हमारी भावनाओं से खेल रहे हैं। तो इस चीज़ को मैंने नहीं बताया, लेकिन आ, एक बहन जी हैं जिन जो भी वो भी चैनल चलाती हैं, तो उनका कहना था कि हाँ मैंने कल बता दिया था, देखो आज आ गया रिजल्ट। तो हमारे कहने से नहीं होता है कुछ, जो हम हमारे पास नोटिफिकेशन आते हैं वो हम बताते हैं आप सभी को। तो इसका कोई दो राय और माइंड नहीं लेना है हम आप सभी को कि सर ने गलत बता दिया। भाई सौ न्यूज़ में से एक गलत हो सकता है, गलत क्या एक तरह से कह लीजिए कि मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है उसमें और कोई बात नहीं होता है। तो आप सबको थोड़ा सा दिल पे नहीं लेना चाहिए इन चीज़ों को। तो आप समझ समझ लीजिए कि भाई UPTET के लिए बस आप लगे रहें, है ना, लगे रहें। और इसका नोटिफिकेशन हम भी कह देते हैं पंद्रह मार्च तक आपको देखने को मिल सकता है। पंद्रह मार्च अगर यह जुलाई अगस्त में कराने वाले होंगे, जून जुलाई में, मई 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 जून में अगर कराने वाले होंगे तो आपको इसका नोटिफिकेशन पता है, क्योंकि नोटिफिकेशन आने के बाद एक महीने ये ले लेते हैं आपके रजिस्ट्रेशन में, और एक महीने रजिस्ट्रेशन के बाद आपके एग्जाम होते हैं। मतलब तीन महीने के अंतराल अगर आप मान के चलें तो आपके एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे, क्योंकि इसका एग्जाम ctet की तरह नहीं होता है, यह ऑफलाइन होगा और यह एक दिन का वन डे एग्जाम है। वन डे एग्जाम एक दिन में करा कर यह रख देते हैं बच्चों। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखना है और अभी से लगे रहना है, ठीक है ना। और रही बात, आपको अच्छे स्कोर करने हैं 130 प्लस, इसके लिए हम क्लासेस भी चला रखे हैं। आपका रैंडमली एक दिन ईवीएस का क्लास, एक दिन मैथ का क्लास ऐसे आ रहा है। अभी मैं संस्कृत का भी कंप्लीट करा दूंगा। इसके पहले मैं सारे सब्जेक्ट के क्लास कंप्लीट करा रखे हैं UPTET का, आप आकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। प्रीवियस ईयर पेपर भी है, हंड्रेड परसेंट श्योर है। अगर आप सारे क्लास को देख के जाते हैं, प्रीवियस ईयर जो मैंने कराया वो देख कर जाते हैं तो 130 के आसपास आप टच करेंगे निश्चित रूप से बिना कहे कुछ, ठीक है। तो अभी इसे फॉलो करना शुरू कर दें। DElEd रिजल्ट की बात कर लेते हैं तो DElEd रिजल्ट में कुछ अब वेट नहीं करना हमें। अगर ये चीज़ें सही बता के रखे हुए हैं कि 15 फरवरी यानी कि जो कल का डेट है, है ना, कुछ ही घंटे बाद कल लग जाएगा 15 फरवरी, तो 15 फरवरी को आपकी कॉपी पूरी तरीके से चेक हो जाएंगी। हर एक डाइट को यह संदेश दिया गया था, एक नोटिफिकेशन ऑफिशियली निकाल कर यह बताया गया था पीएनपी के द्वारा कि हमारी जो कॉपियाँ हमारे भावी प्रशिक्षुओं का, भावी शिक्षकों का, वह पंद्रह फरवरी तक चेक कर ली जाएंगी। और फाइनली सबको आदेश भी दिया गया था, हर एक डाइट को, हर एक डाइट को ये बातें बताई गई थी। तो अब देखिए क्या होता है, अगर कोई डाइट अगर डिले नहीं करता है तो आपको कॉपी आपके सही समय पर चेक हो जाए तो मान के चलिए कि पंद्रह से अगर मैक्सिमम मान लें तो पंद्रह दिन लगेगा मीटरिंग में, है ना, जो पोर्टल पे चढ़ाना होता है, प्लस उसका बहुत सारे प्रोसेसिंग होते हैं तो उसमें भी चेक करना पड़ता है, सर्वर वगैरह सब कुछ देखना पड़ता है। तो लास्ट फाइनली अगर कह लें तो पंद्रह दिन लगेगा। लेकिन अगर किसी भी डाइट ने डिले किया, जैसे कि पश्चिमी डाइट है कुछ जो कि बहुत ज़्यादा डिले करती हैं, है ना, पटना हो गया, पटना कह रहा हूँ, मेरठ हो गया और मुजफ्फरनगर, ये सब, ये सब जो डाइट है थोड़े से डिले करने वाले हैं, मतलब कि एक्टिव नहीं रहते हैं हमेशा कह लीजिए, है ना। इस वजह से अब जो हो भाई, किसी को एक पर्सनली हम नहीं माफ़ी चाहते हैं भाई, अगर कोई पटना का यहाँ पे हो तो, सॉरी पटना कह रहा हूँ, मेरठ का अगर कोई हो, मुजफ्फर का, तो माफ़ी चाहते हैं भाई, हम आपको नहीं बोले हैं, लेकिन हाँ कुछ डाइट हैं जो डिले करते हैं, पर्सनली किसी को हमने नहीं बोला है।
तो इस वजह से मान के चलते हैं पंद्रह दिन और ले लीजिए, मतलब कि अट्ठाईस तारीख तक, अट्ठाईस क्योंकि अट्ठाईस का मंथ है, तो अट्ठाईस तारीख तक अगर आपकी कॉपी पूरी तरीके से चेक हो जाती है तो आने वाला जो पंद्रह मार्च होगा उसके पहले पहले आपके रिजल्ट आपके सामने होंगे। ठीक है भाई, ये चीज़ें थी आपके सामने। और पंद्रह मार्च के रिजल्ट आते ही भाई यह समझ लेना कि आप लोग स्क्रूटनी के फॉर्म तो पहली बात है मत डालना, सभी प्रशिक्षुओं का एक साथ आएगा, चाहे बैक हो चाहे फ्रेश हो, ठीक है। उन पंद्रह से लेकर पंद्रह, सत्रह, तेरह जितने भी बैक वाले होंगे उनका भी, उन्नीस वाले भी और प्लस आपके इक्कीस वाले भी। अब इस बार 2022 बैच के बच्चों और प्लस 21 बैच के बच्चों का, प्लस कुछ ऐसे बच्चे भी प्रशिक्षु में हैं जिनका जो उन्नीस बैच के भी हैं, वो फर्स्ट और थर्ड के एग्जाम देंगे, ठीक है, फर्स्ट और थर्ड के एग्जाम देंगे। और उनके लिए क्लासेस की मैं बात कर लूँ और एग्जाम की बात कर लूँ तो एग्जाम उनका लगभग, अगर वह स्क्रूटनी का प्रोसेस नहीं कराते हैं, कराते भी हैं तो मान के चलें ज़्यादा से ज़्यादा तीन महीने बाद रिजल्ट के बाद या ढाई महीने मान के चलें। बच्चों अगर मैं कुछ चीज़ें मिस्टेक करता हूँ तो उसको आप बता दिया करें, जो कि मुझे भी अच्छा लगेगा, ठीक है ना। और रह गई बात क्लासेस की, तो क्लासेस में इनको पूरा कंप्लीट करा रखा हूँ, इनका मैथ का भी थर्ड और फर्स्ट का, मैं वैसे सारे सेमेस्टर के पूरे कंप्लीट है क्लास, मैथ का भी और साइंस का भी सब प्लेलिस्ट में सजा दिया गया है, साइंस का भी और सामाजिक, मतलब कि आपका सामाजिक अध्ययन का एसएसटी का भी यह कंप्लीट है। और आगे बात संस्कृत वगैरह की तो भी मैं चला दूंगा। फिलहाल में आप लोग कहें तो मैं फिर से क्लासेस स्टार्ट कर दूँ। इसमें जो भी आपको सुझाव देने हैं, किसी भी प्रकार का सुझाव देना है तो आप दे सकते हैं, क्योंकि कोई इंसान अपने आप में परिपूर्ण नहीं होता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपके सामने थी। और सुपर टेट के लिए मेरे भाई बिल्कुल भी निश्चिंत होकर आप लोग लगे रहें, क्योंकि भर्ती में अगर एक सीट अपनी फिक्स करनी है तो किसी के बताए गए रास्ते पर नहीं चलना है, अपने सोच के अनुसार, अपने परिवार के कंडीशन के अनुसार आप खुद की भविष्य बनाने के लिए खुद सोचिए और ज़्यादातर डिपेंडेंट हो जाइए बुक पर, है ना। मैं यही कहूँगा, अगर आपको सेल्फ सेटिस्फाई चाहिए, सेल्फ सेटिस्फैक्ट्री होना चाहते हैं तो आपको खुद से डिपेंडेंट होना पड़ेगा, ठीक है भाई, खुद पे विश्वास करने भी पड़ेंगे आपको। ये चीज़ें थी। गुड नाइट सारे मित्रों, और अच्छा लगा शेयर ज़रूर करना, ये आपकी मर्जी होगी। धन्यवाद।